गाजर की फसल को तैयार होने में तीन से चार महीने का समय लग जाता है, जिससे किसान भाई एक वर्ष में गाजर की खेती कर तीन से चार बार तक उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं। इससे उनकी आर्थिक स्थिति में भी सुधार होता है। जब गाजर की फसल पूरी तरह से तैयार हो जाती है, उस दौरान फसल की खुदाई कर ली जाती है। खुदाई से पूर्व खेत में पानी लगा दिया जाता है। इससे गाजर सरलता से मिट्टी से बाहर आ जाती है। गाजर खुदाई के पश्चात उन्हें अच्छी तरह से पानी से से साफ कर बाजार में बेचने के लिए भेज दिया जाता है। गाजर की उन्नत किस्मों के आधार पर अधिक मात्रा में उत्पादन प्राप्त किया जा सकता है, जिससे किसान भाई एक हेक्टेयर के खेत से तकरीबन 300 से 350 क्विंटल की पैदावार प्राप्त कर लेते हैं। कुछ किस्में ऐसी भी है जिनसे केवल 100 क्विंटल प्रति हेक्टेयर का उत्पादन प्राप्त हो पाता है। कम समय में पैदावार प्राप्त कर किसान भाई अच्छा लाभ भी कमा लेते हैं। गाजर का बाजारी भाव आरंभ में काफ़ी अच्छा होता है। यदि किसान भाई अधिक पैदावार प्राप्त कर गाजर को अच्छे दामों पर बेच देते हैं तो वह इसकी एक बार की फसल से तीन लाख तक की कमाई कर सकते हैं। कम समय में पैदावार प्राप्त कर किसान भाई अच्छा लाभ भी कमा लेते हैं। गाजर का बाजारी भाव आरंभ में काफ़ी अच्छा होता है। यदि किसान भाई अधिक पैदावार प्राप्त कर गाजर को अच्छे दामों पर बेच देते हैं तो वह इसकी एक बार की फसल से तीन लाख तक की कमाई कर सकते हैं। गाजर के बीजों की बुवाई बीज के रूप में की जाती है। इसके लिए समतल भूमि में बीजों का छिड़काव कर दिया जाता है। एक हेक्टेयर के खेत में तकरीबन छः से आठ केजी बीजों की आवश्यकता होती है। इन बीजों को खेत में लगाने से पूर्व उन्हें उपचारित कर ले। खेत में बीजों को छिड़कने के पश्चात खेत की हल्की जुताई कर दी जाती है। इससे बीज भूमि में कुछ गहराई में चला जाता है। इसके बाद हल के माध्यम से क्यारियों के रूप में मेड़ों को तैयार कर लिया जाता है। इसके बाद फसल में पानी लगा दिया जाता है। गाजर की एशियाई किस्मों को अगस्त से अक्टूबर माह के मध्य लगाया जाता है तथा यूरोपीय किस्मों की बुवाई अक्टूबर से नवंबर माह के मध्य की जाती है। गाजर के फसल की सिंचाई। गाजर की फसल की पहली सिंचाई बीज रोपाई के तुरंत बाद कर दी जाती है। इसके बाद खेत में नमी बनाए रखने के लिए आरंभ में सप्ताह में दो बार सिंचाई की जाती है तथा जब बीज भूमि से बाहर निकल आए तब उन्हें सप्ताह में एक बार पानी दे। एक महीने पश्चात जब बीज पौधा बनने लगता है, उस दौरान पौधों को कम पानी देना होता है। इसके बाद जब पौधे की जड़ें पूरी तरह से लंबी हो जाए तो पानी की मात्रा को बढ़ा देना होता है।